जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Defence Point पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं खेलकूद से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी जो कि आपके Navy एमआर एग्जाम और एयरफोर्स Y Group के एग्जाम में हर बार पूछी जाती है। इनमें से जो है आपके एक से दो प्रश्न हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब जरूर से कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। तो आइए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो पहला प्रश्न है कि वॉली, स्मैश और सर्विस शब्द किस खेल से संबंधित हैं? तो आपको बता दें कि वॉली, स्मैश और सर्विस ये तीनों शब्द जो हैं वो लॉन टेनिस से संबंधित होते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न देखिए कि ओलंपिक चिन्ह का क्या अर्थ होता है, यानी कि ओलंपिक जो होता है उसके चिन्ह का क्या अर्थ होता है? तो ओलंपिक के चिन्ह का अर्थ होता है निरंतरता। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, निरंतरता। अगला प्रश्न देखिए, सुल्तान अजलान शाह कप किस खेल से संबंधित है? तो सुल्तान अजलान शाह कप जो है वो आपके हॉकी से संबंधित होता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। देखिए अगला प्रश्न, एग्रीकल्चर शॉट किस खेल से संबंधित है? तो एग्रीकल्चर शॉट जो होता है वो क्रिकेट से रिलेटेड होता है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है कि क्रिकेट खेल का जन्मदाता किसे कहा जाता है? तो आपको सभी को पता होगा इस प्रश्न का आंसर कि क्रिकेट का जन्मदाता जो है वो इंग्लैंड को कहा जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है कि शतरंज खेल का जन्मदाता किसे कहा जाता है? तो शतरंज का जो जन्मदाता है वो भारत को ही कहा जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न देखिए कि भारत में पोलो खेल का प्रचलन किसने प्रारंभ किया था? पोलो जो होता है वो एक खेल होता है जिसका प्रचलन जो है भारत में सबसे पहले तुर्कों ने प्रारंभ किया था। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। दोस्तों ये जो टॉपिक है वो आपके एग्जाम काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको पूरा देखिएगा। अगला प्रश्न है कि सैंडी स्ट्रोम किस क्रिकेटर की आत्मकथा है? सैंडी स्ट्रोम जो है वो किस क्रिकेटर की आत्मकथा है? तो ये जो है वो संदीप पाटिल की आत्मकथा है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस खेल की टीम में महिला तथा पुरुष दोनों खिलाड़ी होते हैं? तो आपको बता दें कि कोर्फबॉल जो खेल होता है उसमें महिला और पुरुष दोनों खेलते हैं। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न देखिए, बास्केटबॉल के प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? यानी कि बास्केटबॉल की जो टीम होती कितनी संख्या खिलाड़ियों की होती है? तो बास्केटबॉल में जो है वो पांच पांच खिलाड़ी होते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न देखिए कि वाटर पोलो में एक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो एक पक्ष में सात खिलाड़ी खेलते हैं और दोनों टीमों में सात सात खिलाड़ी होते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी।
अगला प्रश्न देखिए कि क्रिकेट के आधुनिक संस्करण सुपर मैक्स क्रिकेट की शुरुआत कहाँ हुई है? ठीक है, प्रश्न ये है कि आधुनिक संस्करण सुपर मैक्स क्रिकेट की शुरुआत कहाँ हुई? तो इसकी शुरुआत जो है वो ऑस्ट्रेलिया में हुई है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न देखिए, भारत के किस निशानेबाज ने लंदन ओलंपिक खेलों यानी कि 2012 के जो ओलंपिक खेल हुए थे लंदन में, उन्होंने भारत के किस खिलाड़ी ने रजत पदक प्राप्त किया था? तो आपको बता दें कि विजय कुमार जो है, जिन्होंने लंदन ओलंपिक खेल 2012 में भारत की ओर से रजत पदक प्राप्त किया था। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न देखिए कि स्पर्श रेखा किस खेल से संबंधित है? तो आप सभी को पता होगा कि स्पर्श रेखा जो है वो कबड्डी से संबंधित होती है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। दोस्तों इनमें से काफी प्रश्न जो है वो मैंने टेलीग्राम ग्रुप में भी करवा रखे हैं, अगर आपने अभी तक वो ज्वाइन नहीं किया है तो उसको कर सकते हैं, आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगला प्रश्न देखिए कि क्रिकेट खिलाड़ियों के मध्य हॉलीवुड के नाम से जाना जाता है। तो क्रिकेट खिलाड़ियों के मध्य जो है वो शेन वॉर्न को हॉलीवुड के नाम से भी जाना जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न देखिए कि किसी अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल की सामान्य समयावधि कितनी होती है? ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय जो फुटबॉल मैच होता है वो 90 मिनट का होता है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि किसी समूह में के खेलों में प्रत्येक पक्ष में सात खिलाड़ी होते हैं। किस समूह के खेलों में प्रत्येक पक्ष में सात खिलाड़ी होते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा वाटर पोलो और कबड्डी। ठीक है, तो ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि वाटर पोलो व कबड्डी के प्रत्येक पक्ष में जो है सात खिलाड़ी होते हैं। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस खेल को प्रत्येक पक्ष में टीम में ग्यारह खिलाड़ी नहीं होते हैं? ठीक है, यानी कि ऐसा कौन सा खेल है जिसकी प्रत्येक पक्ष की टीम में ग्यारह खिलाड़ी नहीं होते हैं? तो आपको बता दें कि खो खो जो है उस खेल में प्रत्येक टीम में ग्यारह खिलाड़ी नहीं होते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न देखिए कि किस ग्रुप के खेलों में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या सर्वाधिक होती है? तो रग्बी जो होता है, रग्बी फुटबॉल, इसकी टीम में जो है वो प्रत्येक खिलाड़ियों की संख्या सर्वाधिक होती है। अगला प्रश्न है कि मुक्केबाजी की स्पर्धा कितने कितने मिनट में राउंड होते हैं? ठीक है, यानी कि मुक्केबाजी की जो स्पर्धा होती है वो कितने कितने मिनट की होती है जिसमें तीन राउंड होते हैं। तो आपको बता दें कि तीन तीन मिनट के जो है वो तीन राउंड होते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जिसमें मुक्केबाजी में जो है वो तीन तीन राउंड तीन मिनट के होते हैं। तो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको सारे प्रश्न समझ आ गए होंगे। तो इस वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो इसको लाइक जरूर कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। इसका सेकंड पार्ट हम जल्दी लेकर आएंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।